तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कौन-कौन सी ऐसी गाड़ी है जो मारुती सुजुकी स्विफ्ट की अल्टरनेट हो क्योंकि तेहॉर्व का सिजन चल रहा है बहुत सारे लोग सोच रहे हुँगे कि मारुती सुजुकी की स्विफ्ट ले लें या बहुत सारे लोगों ने बुक करवा दी होगी वो सोच रहे होगे कि इस त्योहारू के सीजन में मारूती सुजु की स्विफ्ट को लिया जाए क्योंकि जो पिछला मेहना था 2018 सितंबर उसमें सबसे ज़्यादा विकने वाली कार है मारूती सुजु की स्विफ्ट जो की 2228 युनिट भी की है पिछले मेहने के अंदर और जब से ग्लोबल एनकैप ने मारूती सुजु की स्विफ्ट का क्रेस्ट टेस्ट किया है और उसको मिले है एडल सेफ्टी में सिर्फ दो इस्टार और चाइल सेफ्टी में भी दो इस्टार तब से लोगों के दिमाग मे कन्फिूजन है क्योंकि यह जो प्लेट़फॉम था मारूती का सबसे एडवांस प्लेटफॉम ठा जो की हाट टेक प्लेटफॉर्म के नाम से जाना जाता है जिस पर बलेनो बनी वही थी स्विफ्ट बनी वही थी और मारूती कहती थी कि यह सबसे सेफेस्ट प्लेटफॉर्म है हमारा और अगर रिजल्ट की बात करें तो मिले हैं सिर्फ दो स्थार ऐसी कई गाड़ियां है जो जीरो स्थार लेका यह एवन एयर बैक होने के बावजुद लेकिन मारूती द्वारा क्लेम किया गया यह सेफेस्ट प्लेटफॉर्म था जो की हार्टेक प्लेटफॉर्म था और हार्टेक प्लेटफॉर्म में बनी हुए गाड़ियां के बेस वरियंट से ही आपको ABS मिलता है एयर बैक मिलते हैं दो और EBD और brake एसे जैसे सेफटी फीचर्स मिलते हैं तो बात कर सब्सक्राइब काफी ज्यादा अच्छी है उसमें से स्विफ्ट भी एक ऐसी गाड़े जिसकी रिसेल वैल्यू काफी अच्छी है तीसरा मारुती सुझगी का सर्विस नेटवर्क और चौथा मारुती सुझगी का भरुसा जो धिरे-दिरे आप खतम होता जा रहा है तो अ गटा कि टियागो या फिर टियागो एन आर जी तो यहां पर मैं आपको वैरियंट के अकॉर्डिंग दूसरी गाड़ी के वैरियंट का मैच कराके रेट के अकॉर्डिंग बताऊंगा कि स्विफ्ट एलेक्साई के लिए कौन-कौन से ऑप्शन है अल्टरनेट वी दिल्ली लगभग साड़े पांच लाग का बैठता है तो उसका अल्टरनेट क्या है उसका अल्टरनेट सिर्फ एक है काफी अच्छा वो है टियागो का एक्स जेड वैरियंट जो की ऑन रोड आपको पड़ेगा पांच लाग सतर हजार का विदाउट अलाई वील और टियागो से अच्छी बिल्ड क्वालिटิ अच्छा म्यूजिक सिस्टम सेफटी फीचरि एवेएलेबल हैं और ride quality काफी अच्छी है high speed stability काफी अच्छी है और mileage भी Tiago का काफी अच्छा है Swift के comparison में एक चीज आपको नहीं मिलेगी engine की smoothness और उतना बड़ा मारुति के जैसा service network ऐसा भी नहीं है कि Tata का जो service network है काफी छोटा है Tata का भी काफी बड़ा है तो यहाँ पर जो Swift का base variant का जो price उससे match खाता हुआ है Tiago के top variant का price जो की काफी reasonable है तो आप अगर Swift LXI ले सकते हैं तो आप Tiago का XZ variant भी देख सकते हैं काफी अच्छा option है तो अब बात करते हैं Swift के second trim की जो है VXI इसमें आपको दो option है सबसे पहला option है Hyundai की grand item और grand item का sports version grand item का sports से नीचे वाला variant लेना सही नहीं है क्योंकि उसमें safety features पूरे नहीं आते हैं उसमें ABS आपको नहीं मिलता है आने वाले time पर standard करने वाली है Hyundai लेकिन इस time पर available नहीं है और साथ में grand item में लगबख 40-45,000 का festival season के अंदर discount चल रहा है तो Swift VXI की on-road कीमत है 6.500,000 रुपे और वहीं पर आपको जो grand item है वो मिल जाएगी on-road 6.600,000 में और आप इसमें 40-45,000 रुपे माइनस कर दीजिए लगबख 6.200,000 के आसपास आपको ये गाड़ी on-road पढ़ जाएगी जिसमें आपको मिलेंगे safety features, touch screen infotainment system, rear race event, reverse parking camera और Hyundai की 2 साल और unlimited kilometer की warranty और साथी साथ build quality भी इसकी Swift से काफी अच्छी है और Swift VXI का दूसरा alternate है Ford की freestyle वो भी trend variant इसमें आपको powerful engine मिलेगा, touch screen मिलेगा, infotainment system, reverse parking camera, भैतरीन build quality वाली कार लेकिन आपको mileage में थोड़ा सा यहाँ पर कमी मिलेगी दोनों गाडियों में, grand item में और freestyle में जो की Swift से थोड़ा सा कम रहेगा, यहाँ पर आप लोगों को compromise करना पड़ेगा, और यहाँ पर तीसरा option भी available है, Tiago की NRG जो की on road आपको पड़ेगी 6,20,000 की, वो भी Swift VXI का अच्छा alternate है, तो अब बात करते हैं, Swift के Z trim की, जो है ZXI य यह आपको on road पड़ेगी 7,40,000 दिल्ली में, और इसका best alternate है, Ford Freestyle Titanium, यह आपको पड़ेगी petrol में 7,40,000 almost same price है, लेकिन क्या-क्या ज्यादा features आपको मिलते हैं, Ford Freestyle के अंदर, सबसे पहले है, अच्छी build quality, hill hold, electronic stability program, traction control system, touch screen, infotainment system, reverse parking camera, और साथ ही भैतरीन build quality, और यही पर इसका दूसरा option है, grand item, extra variant, जो की आपको discount के साथ 7,00,000 से भी नीचे की पड़ेगी, उसमें आपको मिलेगा, 2 साल और unlimited kilometer की warranty, touch screen, infotainment system, reverse parking camera, rear AC van, cooled glove box, और साथ ही DRLs भी आपको मिलेंगे, grand item, extra variant के अंदर, तो अगर हम बात करें, swift के top variant, ZXI plus variant की उसकी on road कीमत है, 8,20,000 रुपे, और वही पर ford freestyle की जो top variant, जो की titanium plus है, उसकी कीमत है, मात्र 8,00,000 रुपे, उसमें भी आपको बहतरीन safety मिलती है, सबसे अच्छी बात यह है कि ford freestyle के top trim में आपको मिल जाते है, 6 airbag, साथ ही hill hold, traction control system, electronic stability program, train sensing wiper, powerful engine और ऐसी बहुत सारी चीज़े, आपको मिल जाती है ford freestyle के अंदर, और रही बात service की, जितनी भी यह गाड़ियां है, इनका service का खर्चा almost बराबर ही है, और इन तीनों swift के विकलपों में से सबसे ज़्यादा value for money है, टाटा की टियागो, उसके बात freestyle और grand item, क्योंकि grand item में अभी काफी अच्छे offers चल रहे हैं, जो कि पहले से चलते हुए आ रहे हैं, हो सकता है festival season में और बढ़ जाएं, और ford भी कम price में काफी अच्छे features दे रहे हैं, और काफी अच्छी build quality के साथ इन्होंने अपनी गाड़ी को market में उता रहा है, और ford जानी जाती है अपनी अच्छी काफी build quality के लिए, अगर आप आज की crash test report के बाद swift को नजर अनदाज करना चाते हैं, अपना mind change करना चाते हैं, तो आपके पास यह 3 option available हैं, और इतना अच्छे तरह से मैंने variant wise आपके लिए विकल्प तयार किये हैं, हो सकता है आपको इ वीडियो पसंद आईगी और काफी आपके useful रही होगी यह वीडियो, वीडियो को लाइक कीजिए और comment लिखिए अपना कौन कौन से बहतर option हो सकते हैं, तो आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं, बहुत जल्द आपसे एक नई वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई